हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप एकदम खुश होंगे और मज़े में होंगे। सबसे पहले तो मैं माफ़ी मांगती हूँ, थोड़ा सा डिले हो गया ये वीडियो डालने में। आप लोग जानते हैं कि मैं आउट ऑफ स्टेशन केरला में थी और जैसे आई मैं यहाँ पे पहुँची और मैंने बोला अब ये वीडियो बना लेती हूँ, थोड़ा सा डिले हो चुका है, लेकिन आप इस उपाय को कभी भी आज शाम होने के बाद कर सकते हैं, तो बिल्कुल फिक्र ना करें, लेट नाइट तक भी कर सकते हैं, ठीक है। इन केस आप ये मिस कर जाते हैं तो कल सुबह कर लेना, नॉट टू वरी। मैं आपको यहाँ पे सामग्री बता रही हूँ, ये सामग्री इकट्ठा कर लेना, जितनी इकट्ठा आप कर पाएँ ठीक है, जितना आपके पास घर में सामान होगा उसी से आप ये कर लीजिएगा। एक आध अगर चीज़ कम हुई तो कोई टेंशन वाली बात नहीं है। आपको क्या करना है, सबसे पहले यहाँ पे ये थोड़ा सा देसी घी लेना है, उसके साथ आपको ये थोड़े से काले तिल, धूप या गूगल आप कोई भी ले सकते हैं, गिल्ला या सूखा जैसे आपको मिल जाए। थोड़ी सी हरी इलायची कितनी भी आप ये ले सकते हैं। ये है कपूर, जिसको कि कैम्फर बोलते हैं, भीमसेनी कपूर होगा तो वो ज़्यादा अच्छा रहेगा, ठीक है। और इसके साथ आपको ये लेना है लौंग, थोड़ी सी लौंग आप ले सकते हैं, और ये थोड़ी सी शक्कर। ये चीज़ें आपको इकट्ठी करनी है और इन सबको इकट्ठा करके अब आपको इसको जला के इसका एक तरीके का हवन कर बोल सकते हैं आप। इसको एक जगह पे पहले जलाएंगे, वहाँ पे आप इसको एक मिनट के लिए जलने देंगे, कहीं पे भी, घर के पूजा स्थान पे या घर में कहीं पे भी। उसके बाद आपको ये लेके घर में इसको मूव करना है, यानी कि इसको अग्नि जो होती है ना, वो अग्नि जलती भी होनी चाहिए और आप ये पूरे घर में इसको लेके घुमाएंगे। मंत्र जप आपके घर में चलते रहना चाहिए जब आप ये करेंगे तो। इससे आप देखेंगे कि आपके घर का शुद्धिकरण भी हो जाएगा, साथ ही साथ आपको बहुत ही ज़्यादा पॉजिटिव एनर्जी का महसूस आपको होने लग जाएगा। मतलब आपको लगेगा कि अब घर में बहुत अच्छी एनर्जी है। तो ये जो मैंने आपको उपाय बताया ना, ये एक बार करके ज़रूर देखिएगा, आपको परिवर्तन आना ही आना है। इनफैक्ट इस उपाय को आप किसी भी navratri में कर सकते हैं या कोई भी शुक्रवार को भी इस उपाय को रिपीट भी कर सकते हैं। आप माता का कोई भी मंत्र चला सकते हैं, लेकिन chamundaye vichey का मंत्र अगर आप चलाते हैं तो इससे आपको बहुत ज़्यादा अच्छी एनर्जी फील होगी और जो भी नेगेटिव एनर्जी होगी आपके ऊपर या आपके घर पे या आपके परिवार पे, तो वो पूरी तरह से दूर हो जाएगी, क्योंकि ये मंत्र बहुत ही ज़्यादा शक्तिशाली है। देखिए इस तरीके का ये देखिए हैंडल पकड़ने वाला भी एक आता है, ठीक है, जिसमें आप जला के घर में धुआं कर सकते हैं। आप ऐसा भी ले सकते हैं, नहीं तो एक बड़ी सी प्लेट में ये छोटे से कंटेनर को रख के भी आप घर में जला के धुआं कर सकते हैं। लेकिन जब आप ये अग्नि लेके घूमेंगे तो आपको ध्यान देना है कि पर्दे आसपास नहीं हो, बच्चे दूर हों, बस चीज़ों का थोड़ा सा आपको यहाँ पे ध्यान देना पड़ेगा। अग्नि ज़्यादा भी स्ट्रांग नहीं हो, नहीं तो आपको थोड़ा सा प्रॉब्लम होगा। ओके।
ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे। ॐ।
ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे। ॐ ऐं ह्रीं क्लीं चामुण्डायै विच्चे।